Good morning SIDDHI HINDI online classes में आपका स्वागत है। नौकरी की समाप्ति आखिरी मुद्दा चल रहा है हम ना हमारा इससे पहले हमने अपकर्ष देखा था, आज नौकरी की समाप्ति। <clears throat> सामान्य रूप से नौकरी दो प्रकार से समाप्ति होती है, एक कर्मचारी स्वयं निकलना चाहता है और कई बार कर्मचारी की गलती की वजह से नौकरी से उसको निकाल दिया जाता है। तो नौकरी करने वाला कर्मचारी नौकरी देने वाले वर्ग नौकरी समाप्ति के संबंध की शर्तें जान के से जानकार होता है। नौकरी में से दूर करना या नौकरी छोड़ देना दोनों एक ही परिणाम होते हैं, फिर भी दोनों के बीच प्रक्रिया और कारण में बहुत अंतर है। दोनों में नौकरी इंसान छोड़ देता है, पर एक उसको निकाल दिया जाता है और एक वो स्वयं छोड़ता है। उन दोनों में कारण में बहुत फर्क होता है। नौकरी में से कर्मचारी को निकाल देने के संबंध में और एक होता है नौकरी में से त्याग के संदर्भ में, ये स्वयं वो निकल जाता है और यहाँ पर उसको निकाल दिया जाता है। तो इतना कॉमन सेंस तो हमें है कि उसको नौकरी से कब निकाल दिया जाता है, जब वो कोई गलती या कोई अपराध करे या उसका आचरण अच्छा ना हो तब, कार्य नहीं कर रहा हो बराबर तब। किसी भी संस्था के लिए नौकरी के संबंध में यह अंतिम कदम है जिसे लेने से के पहले अनेक पहलुओं का विचार करना पड़ता है। उसको नौकरी से निकालना यह अंतिम पहलू है, उससे पहले उसकी बदली की जाती है, उसको अपकर्ष किया जाता है, उसके बाद वो नहीं सुधरे तो उसको नौकरी से निकाल दिया जाए, इसलिए इसको अंतिम कदम कहा गया। इस निर्णय को लेने से पहले बहुत प्रकार के पत्र व्यवहार कर्मचारी तथा संस्था के बीच होते हैं। उसको बार बार पत्र के द्वारा समझाया जाता है, बदली की जाती है और अलग अलग, परंतु कर्मचारी द्वारा दी गई स्पष्टताएँ संस्था को योग्य न लगे तब अंतिम कदम के रूप में उसे नौकरी से निकालना पड़ता है। संस्था का कोई विभाग बंद कर देना हो, किसी इकाई में यांत्रिकरण किया गया हो या करार पूरा हो गया हो इत्यादि बातों से कर्मचारी को नौकरी से निकालने की परिस्थिति आए तब वर्षों से सेवा देने वाला कर्मचारी का मान सम्मान सुरक्षित रहे तथा दोनों पक्षकारों के बीच मित्रता रहे, इस उद्देश्य के लिए स्वैच्छिक निवृत्ति योजना या सौजन्यतापूर्वक अलग हो जाने की योजना के अंतर्गत कर्मचारी को आकस्मिक सेवा से निवृत्ति पश्चात के लाभ हो तो उसे ध्यान में रखा जाता है। यहाँ पर क्या होता है कि नौकरी जहाँ पर नौकरी कर रहे हैं वो संस्था बंद कर रही हो, कोई विभाग ऐसा हो जहाँ पर मशीन के द्वारा कार्य होने लगा हुआ हो या करार है, दो साल का कॉन्ट्रैक्ट किया था, दो साल पूरे हो गए, उसके काम की कोई ज़रूरत नहीं तो उसके नौकरी से छोड़ देना, तो ऐसे समय में उसके साथ अच्छे संबंध रहे और वो उसको ऐसा किसी को महसूस ना हो कि इसको नौकरी से निकाल दिया है क्योंकि ये कंपनी की तरफ से प्रॉब्लम हुई है।
तो स्वैच्छिक निवृत्ति और अच्छा से वो व्यवसाय छोड़ के जैसे सौजन्य पूर्वक अलग बहुत सारी कर्मचारी योजनाएँ उपलब्ध है। वो उसकी निवृत्ति के बाद भी हमें कुछ लाभ है जो उसको समय पर पहुंचाने चाहिए, ताकि उसके साथ संबंध अच्छे रहे और उसके फ्यूचर में भी उसे कोई प्रकार की तकलीफ़ ना हो। तो दो कर्मचारी निवृत्ति के वय मर्यादा की समाप्ति के कारण भी नौकरी से निकालना पड़ता है। अब वो अट्ठा फिफ्टी एट साल, अट्ठावन वर्ष हमारे देश में वय मर्यादा है, एक अट्ठावन है और बासठ साल है। तो अट्ठावन वर्ष वो हो गया, फिर भी वो नौकरी करना चाहता है, फिर भी उसको क्या क्या जाता है कि भाई अब आप नौकरी छोड़ दो क्योंकि अब आपकी उम्र हो गई। जब कर्मचारी बार बार अनुशासनहीनता या आचरण करे, खराब आचरण करे, उसको अनुशासन में हम रख ना पाए, उसको बोलने पर भी वो सुधरे नहीं, सहकर्मचारी के साथ असहकारपूर्ण व्यवहार करे, नीति विषयक गोपनीयता बातें हैं वो सबके साथ शेयर करे, अपनी बात गुप्त ना रखे, कंपनी की बात गुप्तता रखनी चाहिए वो गुप्त ना रखे, पहुंचाए, तब उस कर्मचारी को किसी भी प्रकार से निवृत्ति लाभ दिए बिना, तो ऐसे समय में उसको निवृत्ति का कोई लाभ नहीं देते, नौकरी से निकाल दिया जाता है। और ऊपर के ये संस्था का विभाग बंद करना कर पड़े, यांत्रिक कारण, यांत्रिकरण करना पड़े या करार पूरा हो जाए, ऐसे कारण में उसको नौकरी के बाद लाभ देते हैं, लेकिन उसके खराब बर्ताव के कारण उसको नौकरी के बाद के कोई लाभ मिलेंगे नहीं। और एक ये है स्वयं, तो स्वयं कहीं अन्य जगह रहने जाना हो, कोई बड़ी पोस्ट की नौकरी मिली हो, कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली मिली हो, या ज़्यादा पगार वाली नौकरी मिली हो, शहर छोड़ के चला जाना हो, खुद का स्वास्थ्य खराब है, घर वाले मना कर रहे हैं, खुद का बिजनेस शुरू किया, ऐसे बहुत सारे कारण से स्वयं वो नौकरी छोड़ देता है। तब संस्था में कार्य करने वाला कर्मचारी कई बार निजी कारणों से त्याग पत्र देकर नौकरी में से मुक्त होना पसंद करता है। त्याग पत्र अर्थात राजी खुशी से नौकरी से मुक्त करने हेतु कर्मचारी द्वारा लिया गया लिखित निवेदन। कर्मचारी लिखित निवेदन कंपनी को देते हैं कि मुझे यह कारण की वजह से नौकरी छोड़नी। जब कर्मचारी को अन्य संस्था से अधिक लाभदायक मौके मिले, जो मैंने कारण आपको सब बताया, अधिक अधिक मौका मिले, बीमार हो, निजी कोई ऐसा कारण हो, नौकरी करने से वो असमर्थ हो, उसकी तबीयत खराब हो, संस्था के साथ किसी प्रकार का मतभेद हुआ हो, कर्मचारी कोई गलत उसके ऊपर आरोप लगाया हो, परिवार का स्थलांतर हुआ हो, ऐसे समय कर्मचारी त्याग पत्र भरेगा और वह त्याग पत्र कंपनी को देगा। उसकी वजह से क्या होगा, उसके मिलने पात्र जो भी लाभ है वो कंपनी की तरफ से उसको आराम से मिलेंगे, ठीक है। और बाद में अगले के समय के लिए वो लाभ में से क्या हो जाएगा, निवृत्त। तो एक नौकरी की समाप्ति हेतु पत्र, तो ये कंपनी का पता है, कंपनी का एड्रेस है, सुमेटा और ओडो, और ये फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी, जिस व्यक्ति को मतलब नौकरी से निकाल रहे हैं उस व्यक्ति का पता है, ये कंपनी का पता है, कंपनी का नाम है, कंपनी का ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर है, तारीख यहाँ पर एक लाइन छोड़कर तारीख लिखनी है और ये व्यक्ति का पता है। सेवा समाप्ति, उसको सेवा व्यवसाय से निकाल रहे, कोई उसकी सेवा अब हमें चाहिए नहीं, समाप्ति हो गई। श्रीमान, दो वर्ष के लिए जो करार, देखो यहाँ पर अच्छा कारण लिया कि दो वर्ष के से करार स्तर पर मंजूर की गई आपकी सेल्स एग्जीक्यूटिव के लिए नियुक्ति की समय मर्यादा तीस नवंबर 2017 के दिन पूरी हो रही है, इसलिए आपको सेवा से निवृत्त किया जाता है। तो यहाँ पर उन्होंने कारण बता दिया कि भाई आपको विदित हो, आपको जानकारी हो कि हमने आपके साथ दो साल का कॉन्ट्रैक्ट किया था, दो साल तक आप हमारी कंपनी के अंदर सेल्स एग्जीक्यूटिव की तरह कार्य करोगे। अब वो दो वर्ष नवंबर को पूरे होने वाले हैं थोड़े दिनों में, तो आपको इस बात का ध्यान रहे, आप इस बात को ध्यान रखें ताकि आप नई नौकरी ढूंढ ले, इसलिए हमने आपको ये पत्र लिखा है। आपकी नियुक्ति उत्तर गुजरात के तीन जिलों में कंपनी के उत्पादन, प्रचार और प्रसार, हमारी कंपनी के मार्केटिंग के लिए आपको हमने चुना गया था। आपके द्वारा प्रस्तुत की गई त्रिमासिक रिपोर्ट से पता चलता है कि आपकी नियुक्ति से उत्तर गुजरात में योग्य बाजार विकसित करने में सफलता मिली। आप हर हर तीन महीने के हमें रिपोर्ट दे देते, तो ये रिपोर्ट से हमें पता चला कि भाई सब आपने जो भी हमने आपको नियुक्त किया है, जो भी काम सौंपा है हमने आपको, वो आपने पूरा किया है। बाजार में हमारी प्रोडक्ट की, हमारे कंपनी की बहुत अच्छी पहचान हुई, हमारा व्यवसाय का विकास हुआ है, बहुत सफलता भी मिली है। संचालक भी इस बात से बहुत खुश है और संतुष्ट है। कार्यालय की समाप्ति, कार्यकाल की समाप्ति के अंतिम दिन आपको शेष निकलती सभी राशि और संतोषजनक कार्य पूर्ण करने का प्रमाण पत्र आपको दिया जाएगा। जिस दिन आप नौकरी छोड़ दोगे उस अंतिम दिन को आपको सभी प्रकार के लाभ और जो भी आपकी रकम है वो आपको दी जाएगी और आपको एक प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। आपको उज्जवल भविष्य और प्रतिकारक भविष्य के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। यहाँ से क्या होता है, कंपनी की तरफ से उसको निकाल दिया है, पर वो गलत खराब बर्ताव के कारण नहीं, अच्छे बर्ताव के कारण उसको निकाल दिया। आपका विश्वसनीय साइन किए हुए व्यक्ति ने अपना नाम लिखा है और अपना हुद्दा दर्शाया है कंपनी के व्यक्ति ने और कंपनी का भी नाम। अब दूसरा पत्र, अनिवार्य सेवा हेतु निवृत्ति के आदेश का पत्र। तो यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर भी ये वाला पत्र ही है कि उसको निकाल रहे हैं, तो ये कंपनी का पता है, एक लाइन छोड़कर तारीख है, कंपनी का फ़ोन नंबर और जिस व्यक्ति को निकाल रहे हैं उसका पता है। तो अनिवार्य सेवा निवृत्ति हेतु आदेश कि भाई आपको नौकरी से निकाल दिया, आदेश है। यहाँ पर है ना खराब कारण लिया कि उसने कोई बर्ताव गलत किया होगा, उसका आचरण गलत हुआ होगा, ऐसा कुछ हुआ होगा, इसलिए उसको नौकरी से निकाल दिया। उपयुक्त विषय के अनुसंधान में सूचित किया जाता है कि आप पर गंभीर वित्तीय भ्रष्टाचार के आरोप के संदर्भ में विभागीय जांच समिति नियुक्त की गई थी। तो पहले तो यहाँ लिख देंगे आपको सेवा से निवृत्त करने हेतु ये पत्र लिखा गया है। फिर कि भाई आपके ऊपर गलत जो आरोप लगे थे उसके लिए हमने एक विभागीय जांच समिति की नियुक्ति की थी।
जो गंभीर भ्रष्टाचार का आपके ऊपर आरोप लगा था, उसके लिए हमने एक जाँच की समिति की नियुक्ति की थी और उस समिति के अंदर आप जिम्मेदार ठहरे हो ऐसा हमें रिपोर्ट प्राप्त हुआ है। और उस रिपोर्ट को हमने आपके सामने प्रस्तुत किया, आपका प्रत्युत्तर मांगा, आपने कोई प्रत्युत्तर दिया नहीं। इस वजह से आपके ऊपर लगाए गए सभी आरोप सिद्ध होते हैं, इसलिए हम अपने व्यवसाय से आपको सेवा से निवृत्त करते हैं और निवृत्ति के बाद के किसी भी प्रकार के आपको लाभ मिलेंगे नहीं। अब तक आपने जो भी कार्य किया है उस कार्य से आपकी निकलती शेष राशि आपको दी जाएगी। तो उनके द्वारा प्रस्तुत गई रिपोर्ट अनुसार आप गंभीर वित्तीय भ्रष्टाचार के आरोप में सिद्ध हुए हो, जिसके परिणाम स्वरूप त्वरित प्रभाव से आपको स्थायी रूप से सेवा से निवृत्ति या अनिवार्य आदेश दिया जाता है। परंतु मानवता के कारण आपकी निवृत्ति के पश्चात प्राप्त लाभों की नियंत्रित नहीं किया जा सकता। यह विदित हो कि भाई जो भी लाभ है वो आपको हम नियंत्रित, हम हम आपको लाभ दे पाएँगे नहीं, परंतु सॉरी लाभ आपको नियंत्रित मतलब हम रोक नहीं पाएँगे। जो भी सेवा थी निवृत्ति के बाद आपको जो भी लाभ मिलने योग्य है वो आपको मिलेंगे, बराबर। इस बात को आपको विदित हो और आपकी निकलती हर राशि आपको हम भुगतान करेंगे। आपका विश्वसनीय जयेश और जो भी नाम है उसका यहाँ पर जमे जयेश अमीन शाखा प्रबंधक है, सौराष्ट्र कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड का वो कर्मचारी कम तरफ से उस व्यक्ति ने उसको पत्र लिखा लेखा आप इस नकल को लेखा विभाग में भी हमने ये दे दिया, ठीक है। अब यहाँ पर आपका ये लेसन होता है पूरा। आपको यहाँ पर पहले दो लेटर तो मैंने दिए थे, फिर ये सब लेटर आपको लिखने हैं। लेटर जितना लिखोगे उतनी आपकी प्रैक्टिस होगी और परीक्षा में मार्क्स आएँगे। पच्चीस मार्क्स के पाँच लेटर पूछे जाएँगे, ठीक है।